इस वक्त की बड़ी खबर, चाइनीज ऐप पर भारत के कड़े एक्शन के बाद नेपाल ने भी वीडियो शेयरिंग ऐप पर टिकटॉक पर कड़ा एक्शन लिया है। टिकटॉक पर नेपाल सरकार ने प्रतिबंध लगा दिया है। सोमवार को हुई नेपाली कैबिनेट की बैठक में ये अहम फैसला लिया गया है। आपको बता दें, समाज के एक बड़े वर्ग में नफरत फैलाने वाली भाषण और उसकी बढ़ती प्रवृत्ति को बढ़ावा देने का हवाला देते हुए नेपाल सरकार ने टिकटॉक पर बैन लगा दिया है। आपको बता दें, पिछले 4 वर्षों में नेपाल में टिकटॉक पर साइबर अपराध के 1647 मामले आए हैं और बढ़ते साइबर अपराध को देखते हुए नेपाल में टिकटॉक पर बैन लगा दिया है। इस एक्शन को टिकटॉक के लिए बहुत बड़ा झटका माना जा रहा है। नेपाल सरकार ने टिकटॉक पर बैन लगा दिया है। हालांकि ये बैन कब से प्रभावी होगा इसको लेकर कोई आधिकारिक घोषणा नहीं हुई है, लेकिन नेपाल सरकार ने टिकटॉक पर बैन लगाने का ऐलान कर दिया है। इस वक्त की बड़ी खबर।
VK news, राष्ट्र के नाम।